नमस्कार। आज पाकिस्तान में चल रही है ओआईसी की बैठक और ओआईसी की बैठक में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री imran khan ने, जिनका एक एक दिली ख्वाहिश थी कि एक मीटिंग ऐसी हो जाए जिसमें कश्मीर डिस्कस हो। ओआईसी की मीटिंग तो नहीं हो पाई, लेकिन हाँ उन्होंने इसी इसी ये जो अफगानिस्तान पे जो बैठक है ना, इसी में कश्मीर डिस्कस कर लिया। कश्मीर डिस्कस किया भाई, क्यों किया आपने? वो तो अफगानिस्तान के लिए हुई थी। और आपने ये भी बोला कि हम पैलेस्टाइन के और कश्मीर के लोगों के साथ हैं, उन्हें अपने राइट्स चाहिए और हमें अपने हाथ उठाने चाहिए उनके लिए, यूएन ने उन्हें कुछ राइट्स दिए हैं। यार ये अफ़गानिस्तान के लिए थी, आपको पता था। आपने बोला ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है वहाँ पे, आपने बोला वहाँ लोग भूखे मर सकते हैं, ठंड हो रही है, अफ़गानिस्तान के पास एड नहीं है और उसका पहले भी पूरा 75% बजट फॉरेन एड से आता था, वहाँ खाने के लिए नहीं है, दवाइयाँ नहीं है, आपने ही बोला। तो इस इस बैठक को आप उसके लिए यूज़ करते, इसमें आप कश्मीर क्यों ले आए? क्या आपका असली मकसद कश्मीर ही था, पैलेस्टाइन ही था? वैसे ओआईसी आपके साथ नहीं है कश्मीर पे, आपने अफगानिस्तान के बहाने ये मीटिंग बुलाई और कश्मीर बोल दिया इस पे। अब बाकी सब बोलते रहे, बाकी सब तो आपका एजेंडा फॉलो करेंगे नहीं, तो बाकी सब कश्मीर पे क्यों बोलेंगे? आप अकेले थे जो एजेंडा चाह रहे थे, आपने कश्मीर गा दिया वहां पर। साथ में इस्लामोफोबिया भी बोला। इस्लामोफोबिया, क्या ये मीटिंग इस्लामोफोबिया पे थी? ये भी बोला। इस्लामोफोबिया में एक आदमी न्यूजीलैंड की मस्जिद में घुसता है, जाके गोलियां चला देता है, ये इस्लामोफोबिया है। आपने ये नहीं बताया कि हमारे जम्मू के रज, र, रघुनाथ टेम्पल के कितनी बार अटैक हुआ, किसने किया, किस नाम से किया, हिंदू फोबिया था क्या? वहाँ पे अक्षरधाम टेम्पल गुजरात में जो अटैक हुआ वो किसने किया? और या फिर आपको मैं बता सकता हूँ यूपी में कितने सारे मंदिरों पे अटैक हुए, किसने किए? ये जो <clears throat> इस्लामोफोबिया का जो नारा है और आपने जो मस्जिद का अटैक बताया, इसमें बाकी अटैक्स आपने क्यों नहीं बताया? आप इस्लामोफोबिया सामने कर रहे हैं, आप आ, सामने कर रहे हैं कश्मीर एक ऐसी बैठक में, एक ऐसी मीटिंग में जिसमें यूके भी आया हुआ है, यूरोप के और, लो, और लो रिप्रेजेंटेटिव्स आए हुए हैं, अफगानिस्तान डिस्कस करने आया, भले अमेरिका नहीं आया, अमेरिका का कोई मूड नहीं था आने का, अमेरिका चाहता था कि एक प्रॉपर तरीके से हो, अमेरिका ने बोल भी दिया था कि एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाइए। आपने ये तो नहीं बोला कि इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाए तालिबान, हम पैसा देंगे, हम कराएंगे। और आप अब उसको डिफेंड करते देखे, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को डिफेंड करते देखे। ये क्राइसिस जो आई है ह्यूमैनिटेरियन, किसकी वजह से आई है? प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के, उन्होंने खुद बोला कि 40 साल पहले ओआईसी ने एक मीटिंग बुलाई थी पाकिस्तान में, वो भी अफगानिस्तान पे थी, अब भी अफगानिस्तान में है, 40 साल से अफगानिस्तान झेल रहा है। किसकी वजह से?
Ashraf Ghani government first class चल रही थी, कोई ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस नहीं थी, एड पहुंच रही थी, डैम्स बन रहे थे, बिल्डिंग्स बन रही थी। क्यों उसको हटाया गया? किसने हटाया? किसका हाथ था उसके पीछे? आप ये बताना भूल गए। क्या वहाँ ओआईसी में जितने बैठे हैं सब बेवकूफ़ है? <clears throat> किसी को पता नहीं है कि किसने ये काम किया है? आपने ये बोला कि जब भी कभी हमारे प्रॉफिट को मॉक किया जाता है, रेडिक्यूल किया जाता है, इंसल्ट किया जाता है, हमें बुरा लगता है। यस, बुरा सबको लगता है, पूरी दुनिया को लगता है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता है कि आप किसी की गर्दन काट दे जाके। <clears throat> आप कानून पे भरोसा करें। आपने जो सियालकोट में हुआ वो इसलिए हुआ क्योंकि आपने फ्रांस में एक आदमी की बिहेडिंग को सपोर्ट किया, आपने उसके उस पर जो रिएक्शन दिया था वही रिएक्शन आपके सियालकोट में हुआ। एक एक श्रीलंकन को जिंदा जला दिया गया। अगर आप ऐसे करेंगे तो आपकी गली गली में ये काम होगा। आपने ये भी बोला कि ओआईसी को एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट देना है। इंपॉर्टेंट पार्ट तो प्ले करेगा, लेकिन किस चीज़ में प्ले करेगा ये तो बताइए। आपने तो अफगानिस्तान की जो मीटिंग थी उसको आपने कश्मीर बना दिया, उसको आपने पैलेस्टीन बना दिया, उसको आपने इस्लामोफोबिया बना दिया। ये भी आपने बोला कि 9/11 के बाद से इस्लामोफोबिया स्टार्ट हुआ है, लोगों को लगा कि ये इस्लामिक टेरर है। पहले किस चीज़ का टेरर था? पहले आप क्या क्या कश्मीर जो आपके उसामा बिन लादेन हो, जो कि आप ही के कंट्री, आप ही का पाला हुआ आदमी, आप ही के घर, आप ही के कंट्री में मारा गया, आप ही के कंट्री में छुपा हुआ था। उसामा बिन लादेन का क्या आपने यूज़ नहीं किया था कुरान की आयतों को बता करके कि काफिरों को निकालो? ये काफिर वर्ड किसने यूज़ किया, कहाँ से यूज़ हुआ, कैसे यूज़ हुआ? आपने ये भी बोला कि हम हमने बहुत कोशिश की कि ओआईसी पे, ओआईसी के समिट में बुला करके कि अफ़गानिस्तान को बहुत सपोर्ट मिले, अफ़गानिस्तान का पूरा के जो वहाँ पे अभी ठंड आ रही है और वहाँ की ठंड कितनी ख़राब होती है, ड्राउट पड़ा है, वहाँ पै, वहाँ पैसा पहुँचे। भाई पैसा कैसे पहुँचेगा? पैसा आप तो इंडिया का जो गेहूं है वही नहीं जाने दे रहे हो, बीच में रोक के बैठे हो, आज तक परमिशन नहीं मिली है तो कैसे जाएगा? साथ में सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर फैजल बिन फरहद ने इस इसी फोरम पे बोला कि अफ़गानिस्तान की जो ज़मीन है वो किसी एंटी किसी और कंट्री में टेरर फैलाने के लिए यूज़ नहीं होनी चाहिए। इस पर कोई स्टेटमेंट नहीं आया। यूज़ तो हो ही रही थी, पहले हुई थी, इसी तालिबान ने की थी। तो आपने जिन लोगों को बुलाया उन लोगों ने आपकी बात मानी नहीं। इनफैक्ट आपने तालिबान के फॉरेन मिनिस्टर को, आमिर खान मुत्तकी को भी बुला लिया इसमें। क्यों बुलाया? जब वो उस उस फॉरेन मिनिस्टर को कोई रिकॉग्नाइज नहीं करता, आपका ओआईसी रिकॉग्नाइज नहीं करता, तो वो कैसे ओआईसी रिकॉग्नाइज करता होता तो ओआईसी खुद बुलाता। आपने क्यों बुलाया? आप बार बार ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस दिखा करके तालिबान को रिकॉग्निशन क्यों दिखा दिलवाना चाहते हैं? ये रिकॉग्निशन दिलवाने की जो तरीका है, ये आतंकियों को जो सपोर्ट करने का तरीका है, वो पूरी दुनिया को पसंद नहीं है। और आज तो आपने हद ही कर दी। अगर मैंने बुलाया सेशन आपके हिसाब से अगर सेशन मैंने बुलाया है, कश्मीर पे नहीं आया, तो मैं अफगानिस्तान के नाम पे बुलाऊंगा और वहां पर डिस्कस करूंगा कश्मीर को बोलूंगा, पैलेस्टीन बोलूंगा, वहां पे इस्लामोफोबिया बोलूंगा। ये धोखाधड़ी बंद कर दीजिए। ये धोखाधड़ी की वजह से ही तो पाकिस्तान मारा गया है। पाकिस्तान को अब कोई ट्रस्ट नहीं करना चाह रहा है, उनके अपने लोग नहीं ट्रस्ट कर रहे हैं, ना आपके खास दोस्त ट्रस्ट कर रहे हैं। टर्की भी भाग गया, आपके सपोर्ट में नहीं है अब, उसकी इकोनॉमी का एक बार भट्टा बैठा और वो भूल गया आपका कश्मीर। और मलेशिया, मलेशिया के जो अभी फॉरेन मिनिस्टर हैं वो भी टूर पे जा रहे हैं, इंडिया आएंगे और आपके ऊपर से फ्लाई करके वो टर्की जाएंगे अगले हफ्ते, तो वो आपके पास नहीं जाएंगे। तो कितना सपोर्ट आपके पास है सबको पता है। तो और ऊपर से इसमें जो जो लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर हुआ करता था इस तालिबान के आने से पहले, America, largest contributor in terms of dollars, largest contributors in terms of equipment, largest contributor in terms of development, America वो इसमें शामिल ही नहीं है। वो आ सकता था, उसने अपना रिप्रेजेंटेटिव बोला कि देख लो ज़रा, लेकिन वो शामिल नहीं है। क्यों नहीं शामिल? क्योंकि उसे पता है कि ये जो डॉलर दिया जाएगा, ये डॉलर किसके हाथ में जाएगा, तालिबान के हाथ में जाएगा, और तालिबान उसका क्या यूज़ करेगा, उससे हथियार खरीदेगा जिससे वो दूसरे वर्ल्ड के दूसरे कंट्रीज़ पे हमले कराएगा। ये बिल्कुल क्लियर है। इसीलिए कोई भी कंट्री डॉलर देने के मूड में नहीं है। हर कंट्री चावल दे देगा, गेहूं दे देगा, आटा दे देगा और दूसरा सामान दे देगा, लेकिन पैसे कोई देने के मूड में नहीं है। और इतने जाहिल लोग वहाँ पे बैठे हैं अफगानिस्तान में, जिन्हें ये नहीं पता कि हमें हमें कंट्री चलाना कैसे है। जो चला रहे थे उनको तो हटा दिया। आपको राजा बनने का शौक था, देश अपने कंट्रोल में लेने का शौक था, चलाना आता नहीं है तो अब चलेगा कैसे? वहाँ पे डॉलर्स की कमी और पैसे और साथ में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस। उस आम अफगानी को कौन पूछ रहा है? कोई नहीं पूछ रहा। आम अफगानी मर रहा है। अगर पैसा चावल दे भी दिया गया तो तालिबान अपने लिए यूज़ करेगा, अपने आप को कंसोलिडेट करेगा और वो आम अफगानी को मरने ही देगा। जब तक जब तक एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं आती, एक ऐसी गवर्नमेंट नहीं आती जिसको लोग रिकॉग्नाइज, पूरे वर्ल्ड रिकॉग्नाइज करती हो, और एक ऐसे लोगों की गवर्नमेंट नहीं आती जो कि वहाँ के आम अफगानी को सपोर्ट करती हो, आम अफगानी को हेल्प करना चाहती हो, तब तक मुझे नहीं लगता ऐसे जो OIC के सेमिनार्स हैं या OIC की मीटिंग्स हैं ये कहीं हेल्प कर पाएंगी। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।